हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल रेस्पी सब आज मैं आपसे शेयर करने वाले हूं रेस्टोरेंट वाली कॉल्ड कॉफी की रेस्पी घर पर बनाने का बिल्कुल असान और सरल तरीका तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जिस भी ग्लास या कॉफी मग में आप कॉफी सर्व करने वाले हैं उसे आप फ्रीज में रख दें चिल्ड होने के लिए इसके बाद कॉफी बनाने के लिए यह मैंने कंटेनर लिया है जो सिलेंडिकल है नेरो है और थोड़ा सा लंबा है इसमें मैं कॉफी अब इसमें डाले हैं शक्कर एक बड़ा चम्माच या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको अड़ेस्ट कर लाएं आधा कप ठंडा दूध तीन से चार आइस क्यूब इसमें डाले हैं जिससे आपकी कॉफी खुब ठंडिब बनेगी और इसमें एक बड़ा चम्माच चॉकलेट सिरप डालें अब इस कॉफी को फोमी बनाएंगे तो इसके लिए हमें इसे वीप करना पड़ेगा और मैं इलेक्ट्रिक हैंडमीटर के इस्तमाल कर रहे हूं जिससे असानी से हो जाएगा और इसे वीप करते रहना जब तक इसमें ज्यादा सा फोम और पिल्कु फ्रोधी इसका टेक्स्टर नहीं आता तब तक इसे हम वीप करेंगे और इसको टाइम पुरा लग जाएगा कम से कम एक मिनिट का लगता है और एक मिनिट आपको पेसेंस लखना पड़ेगा आपको पीने के लिए तो इसे वीप करते रहा है और यदि आपके पास इस तरह का लेक्टिक हैं ब्लेंडर नहीं है तो आप इसे मिक्सर में बना सकते हैं जो बड़ा जा रहा है उसमें बना लीजिए और अच्छी तरह से चलाईए एक से डेल मिनट अच्छा इसमें वी फ्रोध जाग बनेगा बट उसमें इतना थिक जाग नहीं बनता है जैसा इसमें आया है अभी यह दिखाती मैं देखिए इसमें कितना गाढ़ा फोम आया है अच्छा वाला लेकिन मिक्सर में बनाएंगे तो थोड़ा कम आएगा लेकिन टेस्ट सेम रहेगा अब ग्लास हमारा जो ह इस तरह से हम चोकले स्रफ लगाएंगे तो दिखने में भी बहुत खुश्रत लगेगा और आपकी कॉफी भी ज़्यादा चोकलेटी बन जाएगी अब इसमें आप अपने कॉल्ड कॉफी को डालें फोम को ग्लास के उपर लगाएं और इसको और ज़्यादा गानिश करने क के लिए आप इस पे कॉकोवा पॉडर या चोकलेट पॉडर भी स्प्रिंग कर सकते हैं आपकी कोल्ड कॉफी के ग्लास जो है कितना खुफसरत दिखा है सच में यह बहुत ज्यादा टेस्टी होता है तो इस तरह से आप जटपट रेश्टूरेंट वाली कोल्ड कॉफी घर को सब्सक्राइब करें तो बेल एकन को दबाना ना भूलें इससे मैं जब भी नहीं रिस्पी का वीडियो अपलोड करूंगी तो इसका नूटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख सकेंगे इसके साथ ही आप मुझे आप ट्रीटर या पिंट्रेस्ट भी फालोग कर सकते हैं